हेलो एवरीवन, मैं हूं Neha और आप सुन रहे हैं nehaspodcast। आज के पॉडकास्ट में हम Male contraceptive pill के बारे में डिस्कस करेंगे। साइंटिस्ट्स एक मिशन पर थे कि कैसे एक Male contraceptive method develop किया जाए। वो पहले से ऐसे बहुत सारे कॉन्ट्रसेप्टिव मेथड्स को जानते थे जो फीमेल्स के लिए बने थे, बट वो इसे चेंज करना चाहते थे। उनका मेन चैलेंज था मिलियंस ऑफ स्पर्म्स को एग से मिलने से रोकना, क्योंकि मेल्स एक दिन में मिलियंस ऑफ स्पर्म्स बनाते हैं। बहुत स्टडीज़ के बाद उन्हें पता चला कि एक एंजाइम है जिसे सॉल्युबल एडिनाइलाइल साइक्लेज कहा जाता है। वो एंजाइम स्पर्म्स को मूव करने में हेल्प करता है। फिर उन्होंने सोचा क्यों ना हम इस एंजाइम को इनएक्टिव कर दें। तो उन्होंने ऐसा ही एक्सपेरिमेंट चूहे पर किया और पाया कि इस एंजाइम के इनएक्टिव होने से मेल माउस इनफर्टाइल हो गया। यही चीज़ उन्होंने जब ह्यूमंस पर सर्च की तो पाया कि जो भी ह्यूमन मेल्स इनफर्टाइल होते हैं वो ज़्यादातर इसी एंजाइम की डेफिशिएंसी या इनएक्टिवेशन होने से होते हैं। बस फिर क्या था, उन्होंने ऐसी कॉन्ट्रसेप्टिव पिल ह्यूमन मेल्स के लिए बना दी जिससे वो ह्यूमन मेल्स को स्टेराइल बना सकते थे। डरने की बात नहीं है, ये कंप्लीटली रिवर्सिबल है, मतलब कभी भी रिवर्स किया जा सकता है, क्योंकि ये पिल कुछ घंटों तक ही काम कर सकती है। जल्द ही इसके ह्यूमन ट्रायल्स भी स्टार्ट होंगे। I hope कि इस पॉडकास्ट के थ्रू आपको कुछ न्यू चीज़ जानने को मिली। इसे सभी के साथ share करना और इस पॉडकास्ट के कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। Stay tuned for more such podcasts.